हेलो बच्चों, बात integration की हो रही थी। इसमें हमने एक्सरसाइज 7.4 तक के क्वेश्चन डिस्कस किए थे NCERT के। आज हम 7.5 एक्सरसाइज शुरू करने जा रहे हैं। देखिए, ये जो एक्सरसाइज है वो Partial fraction पर बेस्ड है, बेस्ड ऑन Partial fraction। और Partial fraction के बारे में हमने एक वीडियो इसके पहले डाल रखा है, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उसको देख लीजिएगा। बिना Partial fraction का कंसेप्ट जाने आप इस एक्सरसाइज को नहीं लगा सकते। हाँ, जो पुराने फार्मूले यूज होंगे कहीं कहीं पर वो तो ठीक है, लेकिन जहां पर Partial fraction का कंसेप्ट यूज होना है वहां पर वही कंसेप्ट यूज होगा। वो चूंकि पहले सिलेबस में हुआ करता था, अभी बहुत सालों से हटा दिया गया है। कुछ स्टेट बोर्ड्स में था, सीबीएसई में तो नहीं था, कुछ स्टेट बोर्ड्स में था। इसका इस्तेमाल आप देखिए, मूर्खता देखिए बोर्ड की कि भाई आप Partial fraction को यूज करते हैं और अलजेब्रा से आपने उसको हटा दिया, तो हटा दिया तो हटा दिया, फिलहाल तो आपको करना पड़ेगा, उसको देख लीजिएगा। हम क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 7.5 पहला क्वेश्चन। देखिए क्या बोल रहा है, इंटीग्रेट करना है I is equal to integration of x upon x square x plus one x plus two, x plus one x plus two d x. देखिए ऐसा नहीं कि अगर Partial fraction पर बेस्ड एक्सरसाइज है तो Partial fraction से ही लगेगी, आपके जो पुराने मेथड्स हैं वो भी यहां लग सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि Partial fraction लिख दिया तो ब्रह्मा की तोंदी है उसी से लगेगी, आप पुराने मेथड से भी लगा सकते हैं। हाँ, अब देखो इसके करते हैं Partial fraction। नाउ जरा समझिएगा, x upon x plus one x plus two, method क्या बताया गया कि अगर नीचे के फैक्टर्स लीनियर हों और अलग-अलग हों, नॉन रिपीटेड हों, तो इसको हम लिखेंगे a upon x plus one plus b upon x plus two. अगर ये फैक्टर्स लीनियर हों, उनकी डिग्री 1 हो और अलग-अलग हों, इनको a upon plus b upon लिख देते हैं, यही Partial fraction है। अब ए बी की वैल्यू निकालनी है, वैल्यू यही रखी जाएगी और इसी को इंटीग्रेट किया जाएगा, यानी ये चीज इन दो टुकड़ों में बढ़ गई, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं <clears throat> तो आएगा x upon x plus one x plus two, और यहां पर एलसीएम ले लिया हमने x plus one x plus two, तो a के साथ आ गया x plus two प्लस बी के साथ आ गया x प्लस वन, ये इससे कैंसिल हो गया तो आ गया x is equal to a x plus two plus b x plus one. ये क्वेश्चन नंबर टू आया। अब आपका जो काम है वो a और b की वैल्यू निकालनी है। उसके लिए जो तरीका बताया ये गया कि अगर ये लीनियर फैक्टर हो तो एक इजीएस्ट वे ये है, एक तो होता है कोफिशिएंट को इक्वेट करो, गुणांकों की तुलना करो, एक होता है एक बार एक फैक्टर को जीरो रख दो, एक बार दूसरे को जीरो रख दो। Putting x plus one is equal to zero, putting x plus one is equal to zero यानी x is equal to minus one in equation two. इसी इक्वेशन में एक बार एक फैक्टर को जीरो कर दीजिए, यानी x का मान माइनस वन रखिए, रखिए जरा, तो यहां पर हो जाएगा माइनस वन, यहां a के साथ आएगा माइनस वन प्लस टू, ये तो पूरा जीरो हो जाएगा। तो जरा देखिए ये वन ए आएगा तो a की वैल्यू आ गई माइनस वन, a निकल आया माइनस वन। इसको अपनी जानकारी के लिए यहां रख लेते हैं, a is equal to minus one. अब b निकालने के लिए क्या करेंगे, दूसरी वैल्यू को जीरो पुट करिए, putting x plus two is equal to zero, putting x plus two is equal to zero यानी x is equal to minus two in equation two. जो x को माइनस टू रखोगे तो यहां क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा minus two is equal to, ये तो जीरो हो गया क्योंकि आपने x प्लस टू को जीरो किया, और यहां जब रखेंगे b minus two plus one तो ये माइनस का b हो जाएगा, तो b की वैल्यू टू आ गई, b की वैल्यू कितनी आ गई टू, ए बी निकल आया। अब इस ए बी की वैल्यू उठाइए, इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दीजिए और इंटीग्रेट कर दीजिए, बस यही Partial fraction है। Putting a and b in equation number one and integrating, b की वैल्यू टू आई है, b की वैल्यू जो है वो टू आई है। Putting a and b in equation one and integrating, देखिए यहां तो ये integration हो गया, इसी को करना था हमको, इसको हमने दो टुकड़ों में ब्रेक कर लिया। क्या लिखा, a upon x one, x plus one, a की वैल्यू क्या है माइनस वन, तो आ गया minus one upon x plus one d x plus b की वैल्यू क्या है two, two one upon x plus two d x. अब ये इंटीग्रल आपको आता है, ये लॉग एक्स प्लस वन होता है और plus two log x plus two होता है प्लस सी होता है। यही आपका आंसर हो गया। लेकिन चूंकि कंसेप्ट लॉग का है, इसलिए लॉग की कुछ प्रॉपर्टी यहां पर लग जाएंगी। देखिए लॉग की प्रॉपर्टी क्या लगेगी यहां पर, एक तो ये टू जो है ना इसकी पावर में जाएगा और log m minus log n, log m upon n होता है, तो इसका ये लिखाया जाएगा log x plus two का whole square upon x plus one mod plus, this is the answer. तो ये है Partial fraction का कॉन्सेप्ट, ठीक है, नोट कर लीजिए। हर जगह नहीं यूज करेंगे, जहां जरूरत पड़ेगी डायरेक्ट फार्मूला यूज करने की वहां हम डायरेक्ट फार्मूला यूज कर देंगे। क्योंकि एक्सरसाइज Partial fraction की है तो मान लीजिए ज्यादातर क्वेश्चन Partial fraction से ही लगेंगे। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, सेकेंड क्वेश्चन, integration of one upon x square minus nine, nine को लिखेंगे थ्री स्क्वायर। अब देखिए वैसे तो इसको x plus three x minus three करके इसको Partial fraction कर लें, लेकिन हमारे पास x square minus a square का फार्मूला होता है, हम जानते हैं formula one upon x square minus a square d x का फार्मूला होता है one upon two a log x minus a upon x plus a plus, ये हमको फार्मूला बताया गया है। तो हम काहे के लिए Partial fraction करें, तो ये हो जाएगा ए की जगह हो जाएगा थ्री, तो one upon two into three log x minus three upon x plus three plus c, ये वन अपान सिक्स हो जाएगा। It is your answer. जब भी फार्मूला अप्लाई किया करिए तो वी नो दैट ये लिख दिया करिए कि हम ये फार्मूला जानते हैं। तो this is question number two, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाँ अगर Partial fraction करना चाहें तो इसको x plus three x minus three करके हम लगा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन थ्री देखिए, I is equal to integral of three x minus one upon x minus one x minus two x minus three, x minus one x minus two x minus three d x. अब देखो ध्यान से, <clears throat> नीचे जरा डिनोमिनेटर देखिए, इसका <clears throat> डिनोमिनेटर में तीन फैक्टर्स हैं, लीनियर है, नॉन रिपीटेड है, तो इसको पहले अलग लिख लीजिएगा, three x minus one upon x minus one x minus two x minus three is equal to, तो a upon x minus one अलग plus b upon x minus two अलग plus c upon x minus three, यही आपका Partial fraction है। अब ए बी सी की वैल्यू निकालनी है तो सिंपल जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन है उसको करिए आप। यहां पर एलसीएम लेंगे ये हो जाएगा three x minus one upon x minus one, x minus two, x minus three is equal to, यहां पर आपने एलसीएम लिया x minus one, x minus two, x minus three, क्या आएगा देखिए, ए के साथ आएगा x minus two into x minus three plus B के साथ आएगा x minus one into x minus three plus C के साथ आएगा x minus one into x minus two. ये क्वेश्चन नंबर टू है, अगले स्टेप में डालेंगे और ये इसको अगले स्टेप में रब कर देंगे। <clears throat> ये क्वेश्चन नंबर टू बनेगा, दो तो कैंसिल हो जाएगा, वही ना काट दीजिएगा, अगले स्टेप में उसको कैंसिल करेंगे। अब एबीसी की वैल्यू निकालनी है, तो लीनियर फैक्टर में हमने कहा आपके पास ये जो है चांस है कि आप एक बार इसको जीरो करो, एक बार इसको जीरो करो, एक बार इसको जीरो करो, इस वाले क्वेश्चन में तो पुट कर दो, putting x minus one is equal to zero, यानी x is equal to one कहां पर, इन इक्वेशन टू, x को वन रख दो, तो यहां क्या आएगा, यहां आएगा three minus one is equal to A के साथ रखोगे, देखो आपने x माइनस वन को जीरो किया है तो ये ऑलरेडी जीरो हो जाएगा, ये ऑलरेडी जीरो हो जाएगा, उसको आपको लिखने की जरूरत नहीं है। A के साथ क्या आएगा, one minus two, one minus three, तो ये हो गया टू, ए के साथ आएगा माइनस वन माइनस टू, ये टू हो जाएगा, तो ए की वैल्यू आ गई वन, तो ए आपका निकल आया। यहां कहीं अपनी जानकारी के लिए लिख लो ए की वैल्यू वन हो गई। <clears throat> इसके बाद पुट क्या करेंगे, अगला फैक्टर जीरो कर दीजिए। अगला फैक्टर क्या है, x माइनस टू को जीरो कर दीजिए और x की वैल्यू टू रख दीजिए। टू रखो यहां पर तो क्या हो जाएगा, थ्री टू जा six, six minus one is equal to, देखो आपने x माइनस टू को जीरो किया है तो ये x माइनस टू, ये मान लीजिए जिसके नीचे x माइनस टू है उसी की वैल्यू निकलनी है। B में x माइनस टू है नहीं और c वाले के साथ x माइनस टू आ रहा है तो वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो b के साथ क्या आएगा, two minus one, two minus three, तो ये हो जाएगा फाइव इज इक्वल टू b के साथ आएगा into one, two minus one, ये माइनस बी हो जाएगा, तो b की वैल्यू आ गई माइनस की फाइव, तो b निकल आया माइनस का फाइव। अब c निकालने के लिए क्या करेंगे, जो तीसरा फैक्टर है उसको जीरो कर दो, putting x minus three is equal to zero, यानी x is equal to three रख दो, तो थ्री थ्री या nine minus one is equal to, देखिए x माइनस थ्री किया जीरो, यहां पर x माइनस थ्री है, ये स्टेप जीरो, यहां x माइनस थ्री है, ये स्टेप जीरो, यहां पर रखिए c के साथ, c के साथ क्या आएगा, three minus one, three minus two, तो ये आएगा सेवन इज इक्वल टू, c के साथ आएगा टू, ये आएगा वन प्लस का वन, तो c की वैल्यू आ गई सेवन बाई टू।
सी निकल आया सेवन बाई टू। अब एबीसी निकल आया, यही Partial fraction था। अब इस एबीसी को उठाइए, इक्वेशन नंबर वन में रखिए और इंटीग्रेट कर दीजिए, ठीक है। Putting ABC in equation number one and integrating. तो यहां लिखेंगे और लिखने के बाद वैल्यू रख रहे हैं हम। देखिए ये वन था, इसको इंटीग्रेट करना था, ए की वैल्यू क्या है वन, तो ए को लिख दिया हमने वन डी एक्स, बी की वैल्यू क्या है माइनस का फाइव, इसको रख दिया माइनस का फाइव डी एक्स, सी को रख दिया seven by two, seven by two d x. देखिए ये अगले स्टेप में लिखेंगे, वही ना काट देना। यहां पर इसका इंटीग्रल क्या होगा, log x minus one mod minus five अलग कर दो, इसका क्या होगा log x minus two mod plus seven by two अलग कर दो, इसका क्या होगा log x minus three mod plus c. तो ये आपका integration हो जाएगा। अब इसको कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं है, अब कैलकुलेट होगा भी नहीं है। ये log x minus one minus five, c की वैल्यू जरा एक बार चेक कर लीजिए। सी की वैल्यू मैंने सेवन बाई टू निकाल ली है, इसमें शायद फोर आ रही है, हमने x को थ्री रखा है तो थ्री थ्री जा नाइन माइनस वन एट यहां पर आएगा, हाँ ठीक है एट बाई टू आएगा, सॉरी सी की वैल्यू एट बाई टू आएगी यहां पर, एट बाई टू यानी फोर आएगी वैल्यू, ये फोर आएगी, कैलकुलेशन थोड़ा मिस्टेक हो गया, ये फोर आएगी वैल्यू। इसके पहले चूंकि हम उसमें तो सॉल्व कर नहीं सकते तो वो आप चेक कर लीजिएगा, फोर है ये। वो थ्री थ्री या नाइन माइनस वन मैंने सेवन लिख दिया था, वो एट होगा। कभी कभी बड़े बड़े लोगों से बड़े बड़े इतना बड़ा एट बाई टू का मिस्टेक हो जाता है, ठीक है। जो आपका क्वेश्चन नंबर फोर है वो बिल्कुल डिटो थर्ड है। देखिए फोर्थ क्वेश्चन है क्या, मैं जानबूझ के इस क्वेश्चन को रब नहीं कर रहा हूं। फोर्थ क्वेश्चन में ऊपर एक्स है और नीचे सेम चीज है, ऊपर केवल एक्स लिखा हुआ है, हो जाएगा same, a upon x minus one plus b upon this plus c upon this, बिल्कुल वैल्यू रखते चले जाओ। अब चूंकि एल एच एस आपका जो थ्री एक्स माइनस वन था वो एक्स हो जाएगा, बस वैल्यू चेंज होगी, method is the same. Question number fifth देखिए, question number fifth, I is equal to integral of two x upon two x upon x square plus three x plus two, x square plus three x plus two. जरा इसको ध्यान से देखें और इसकी पिछली एक्सरसाइज के मेथड को थोड़ा दिमाग लगाएं।
<clears throat> तो वहां एक मेथड बताया गया था कि अगर p x plus q upon a x square plus b x plus c हो तो हमने कहा था वो इसको d by d x of denominator मान के लिखेंगे या इसको t मानेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। और अगर इसको t माने तो x square plus three x plus two का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स प्लस थ्री है और टू एक्स ऑलरेडी ऊपर प्रेजेंट है, इसलिए हम यहाँ पर Partial fraction नहीं लगाएंगे, हम पिछला मेथड अडॉप्ट करेंगे। लिख के तो आएगा नहीं, Partial fraction यूज करो। देखिए अगर मैं डिनोमिनेटर को t मानता हूं तो इसका डिफ्रेंसिएशन टू एक्स प्लस थ्री आएगा और टू एक्स ऑलरेडी न्यूमरेटर में प्रेजेंट है, तो क्या करेंगे, ऊपर प्लस थ्री कर दो और माइनस थ्री कर दो। अब देखिए two x plus three upon x square plus three x plus two d x अलग कर दो और माइनस थ्री वाला अलग कर दो, one upon x square plus three x plus two d x अलग कर दो। अगर मैं इसको t मानता हूं तो इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट है, मान लीजिए let x square plus three x plus two is equal to t, यहीं पर मानेंगे। ये मेथड आपका one upon a x square plus b x plus c का मेथड था। इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा two x plus three d x is equal to d t. ये ऊपर लिखा हुआ है two x plus three d x बराबर d t. So I is equal to ऊपर हो गया डी टी, नीचे हो गया टी, माइनस, यहां पे आइए, यहां पर आपको कहा गया था कि इसको बनाओ परफेक्ट स्क्वायर, मेथड आप जानते हैं। ये कहा गया था कि एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन करो, वो ऑलरेडी है, फिर जो एक्स का कोफिशिएंट है क्या है प्लस थ्री, इसको आधा कर दो, यानी ये लिखा हुआ है एक्स प्लस थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। जब इसको खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, प्लस थ्री एक्स आएगा और प्लस नाइन बाई फोर भी आएगा। तो यहां इसको बैलेंस करेंगे माइनस नाइन बाई फोर और प्लस टू पहले से लिखा हुआ है, ठीक है। इसको Partial fraction से कर सकते थे, x plus one x plus two factor करके अलग अलग कर सकते थे, लेकिन हम क्यों करें, हमारे पास जब मेथड पुराने होंगे तो वही अडॉप्ट करेंगे, जब मजबूरी होगी तब Partial fraction करेंगे। अब जरा यहां देखिए, I is equal to, इसका इंटीग्रल तो हो गया log t minus three integral, जरा इसको देखिए, ये लिखा है x प्लस टू का whole square, x plus three by two का होल स्क्वायर, और ये होगा चार दूनी आठ माइनस नौ, माइनस वन बाई टू का होल स्क्वायर। तो ये तो हो गया आपका लॉग टी की वैल्यू रख दी जाए, क्या होगी x square plus three x plus two और माइनस थ्री, ये आपका one upon x square minus a square, अभी हम बता चुके हैं। वन अपान टू ए, ए बोले तो one upon two log x minus a, यानी x minus x plus three by two minus a upon x plus three by two plus a plus c, बस हो गया। थोड़ा सा कैलकुलेट कर लो, लॉग ये आएगा x square plus three x plus two minus two two cut गया, थ्री लॉग इसको खोलेंगे क्या आएगा, थ्री बाई टू यानी कि डेढ़, डेढ़ में आधा जाएगा तो वन बचेगा, तो x plus one upon x plus two plus, this is your answer. This is question number कौन सा है, ठीक है। हाँ, इसको थोड़ा सा हम चेंज कर सकते हैं, थोड़ा सा चेंज करके कैसे लिखेंगे जरा समझिएगा। इसको कैसे लिखा जा सकता है, मतलब अब आप ये आंसर मिलाएंगे और आंसर टैली होगा नहीं तो आप कहेंगे वाह भाई वाह क्या बताए हैं। देखिए इसको आप x, अगर आप Partial fraction से करोगे तो x प्लस वन अलग होगा, x प्लस टू अलग होगा, ठीक है, तो वो उस फॉर्म में आंसर आएगा। ये भी आंसर सही है, वो भी आंसर सही है, या समझिएगा। और मैं जरा आंसर आपके टैली किए दे रहा हूं। देखो इसको लिख सकते हैं x plus one x plus two लिख सकते हैं, राइट कर रहा हूं मैं, इसका पावर स्क्वायर में चला जाएगा तो ये पूरी चीज अपान में आ जाएगी, क्या आएगी, x प्लस वन का होल क्यूब में आएगा, x प्लस वन का होल क्यूब इंटू अपान में आएगा ना, अपान x प्लस टू का होल क्यूब। मैं इसी से आंसर ला रहा हूं, मैं Partial fraction नहीं कर रहा हूं। अब जब इसको ऊपर ले जाएंगे तो देखिए ये x प्लस टू होल के ऊपर जाएगा तो ये बन जाएगा लॉग, ऊपर बन जाएगा x प्लस टू की पावर फोर और नीचे बन जाएगा x प्लस वन टू पावर टू। अब इसको अलग अलग कर दो तो four log x plus two minus two log x plus one वही आ जाएगा। मतलब Partial fraction से करोगे तो आंसर इस फॉर्मेट में आएगा और राइट करोगे तो इस फॉर्मेट में आएगा, दोनों आंसर सही है, केवल फॉर्मेट चेंज हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। जरा सिक्स क्वेश्चन नंबर देखिए। देखिए इस एक्सरसाइज तक पहुंचने के लिए first second third fourth exercise का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, क्लियर नहीं होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। एक होता था दिमाग से सब क्लियर हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। जरा सिक्स क्वेश्चन देखिए, I is equal to integral of 1 minus x square, 1 minus x square upon x one minus two x.
अब आप कहेंगे Partial fraction, जी हाँ लगा सकते हैं, लेकिन एक शर्त उसमें थी कि ऊपर की डिग्री जो है ना वो छोटी होनी चाहिए। ये भी क्वाड्रेटिक, ये भी क्वाड्रेटिक, तो सबसे पहले तो उसको डिवाइड करना पड़ेगा। कैसे? देखो ये लिखा है minus x square plus one, जानबूझ कैसे लिख रहे हैं, और इसको डिवाइड करना पड़ेगा minus two x square plus x से। पहले आपको माइनस एक्स स्क्वायर चाहिए तो माइनस का चाहिए ना, तो प्लस का वन बाई टू टाइम्स ले जाओ, तो वन बाई टू टाइम्स जब ले जाओगे, जब इसका मल्टी, अभी डिवाइड कैसे किया जाएगा आप जानते होंगे, इंटरमीडिएट स्टूडेंट डिवाइड आता है उसको। जब इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एक्स स्क्वायर आएगा, इसका इससे करोगे तो प्लस का हाफ एक्स आएगा। फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, प्लस माइनस ये कट गया तो आएगा minus half x plus one. यानी इसको क्या लिखा जा सकता है, one by two plus minus half x plus one whole upon minus two x square plus x. यानी ये फ्रैक्शन हो गया जिसका कि पार्शियल करेंगे और ये होल नंबर आ गया। यानी इसको लिखा जा सकता है माइनस वन बाई टू अलग plus, sorry plus one by two अलग plus minus half x plus one upon x one minus two x, इसको लिखा जा सकता है। समझ में आई बात? अब हम इसको उठाएँगे और इसको हम अलग से Partial fraction करेंगे। देखिए ये फेयर वर्क है, ये रफ वर्क नहीं है, ध्यान रखिएगा। आपको यहां पर दिखाना पड़ेगा because degree of numerator is equal to the degree of denominator, so we have to divide it. Take that fraction. देखिए minus half x plus one upon x one minus two x. दोनों फ्रैक्शन कैसे हैं, दोनों फैक्टर लीनियर हैं, तो ये ए अपान एक्स आएगा plus b upon one minus two x आएगा। ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया। <clears throat> वैसे क्वेश्चन वन है वो इंटीग्रेट करेंगे, फिलहाल इतना वन हम मान लेते हैं। अब यहाँ एलसीएम ले लिया हमने, तो आ गया minus one upon two x plus one upon x one minus two x is equal to a के साथ आएगा वन माइनस टू एक्स और प्लस बी के साथ आएगा x upon x one minus two x. ये स्टेप कट जाएगा और अगले स्टेप में हम इसको गायब कर देंगे, ऐसे गायब कर रहे हैं। ठीक है, थोड़ा इंटरेस्ट लेके पढ़िएगा क्योंकि मैं हंस हंस करके तफरी तफरी करके नहीं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि इसमें तफरी नहीं हो सकती, बहुत सीरियस मैटर है ये, <laughs> टफ नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। अब ऐसा करते हैं, पहले तो पहला फैक्टर जीरो कर देते हैं, putting x is equal to zero in equation 3। X को रखो जीरो तो इधर 1 बचेगा, इधर रखा जीरो तो b तो पूरा जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये a आ गया, यानी a की वैल्यू 1 आ गई। हम अपनी जानकारी के लिए लिख देते हैं a की वैल्यू 1 आ गई है, ठीक है। फिर अगला स्टेप जीरो करिए, putting 1 minus two x is equal to zero, putting 1 minus two x is equal to zero यानी x is equal to one by two, कहां पर, इन इक्वेशन वही 3 में रखिए। जब वन बाई टू रखोगे तो ये आएगा माइनस का one by four plus one is equal to, A के साथ जीरो हो गया, ये हो गया वन बाई टू बी, तो ये हो जाएगा आपका, जब कैलकुलेट करोगे तो आएगा three by four is equal to one by two B, B की वैल्यू आएगी थ्री बाई टू। ये ए बी निकल आया। अब ए बी को उठाइए, इक्वेशन नंबर 1 में रखिए, 2 में, और इसका यहां इस्तेमाल कर दीजिएगा। तो आप लिखेंगे putting A and B, putting A and B in equation 2 and using in equation 1, using in equation 1, 1 में यूज कर दीजिए। कैसे यूज करेंगे, देखिए b की वैल्यू थ्री बाई टू आ रही है, इसको यूज करते हैं, देखिए कैसे यूज करेंगे, यहां रख रहे हैं तो ये हो जाएगा आपका, ये आई है, यानी आई को इंटीग्रेट करना था, ये क्या हो जाएगा, हाफ एक्स अलग हो जाएगा, हाफ डी एक्स अलग हो जाएगा, प्लस इसको लिखा था हमने a by x plus b by one minus two x d x, ये अलग अलग हमने किया था। अब यहीं पर वैल्यू को पुट करना है, तो देखिए one by two d x अलग कर दिया, ए की वैल्यू क्या है 1, तो one upon x d x अलग कर दिया, बी की वैल्यू कितनी है three by two, three by two one upon one minus two x d x अलग कर दिया। इसका इंटीग्रेट कर दीजिए, इसका हाफ एक्स हो जाएगा, ये लॉग एक्स हो जाएगा। अब देखिए यहां पर वन बाई एक्स गए, a x plus b, a minus two है तो माइनस वन बाई टू बाहर करेंगे तो माइनस का three by four log one minus two x अलग हो जाएगा प्लस सी, ये integration इसका आएगा, ठीक है। अब जरा सेवेंथ क्वेश्चन देखिए।
Seventh question, I is equal to integral of x upon x square plus 1 into x minus 1। याद करिए Partial fraction, याद क्या करिए, उस वीडियो को देख लीजिए। तो देखिए x upon x square plus 1 और x minus 1 is equal to, देखो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक फैक्टर है, दो घात का है, और क्वाड्रेटिक भी ऐसा है इसका फैक्टर नहीं हो सकता, इसके गुणनखंड नहीं हो पा रहे हैं। तो ये बताया गया था अगर एक क्वाड्रेटिक हो तो इसके लिए ऊपर लीनियर लिखा जाता है, a x plus b upon x square plus one और प्लस, चूंकि ये लीनियर है इसके लिए अगला constant c upon x minus one, यहां पर वैल्यू रखनी पड़ेगी। ये क्वेश्चन 1 है। अब सॉल्व कर लीजिएगा, x upon x square minus plus one into x minus one is equal to, यहां एलसीएम लिया हमने x minus one x square plus one, तो यहां ए एक्स प्लस बी के साथ आएगा x minus one plus c के साथ आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये कट जाएगा नीचे। अगले स्टेप में इसको आप गायब कर दो यहां से। अब देखिए एबीसी की वैल्यू निकालने का जो तरीका हमारे पास है वो एक गड़बड़ है कि लीनियर फैक्टर तो जीरो कर सकते हैं, इसको जीरो नहीं लिख सकते हैं। तो एक वैल्यू तो मेरी निकल आएगी सी की, ए और बी की नहीं निकलेगी, तो हमको कोफिशिएंट इक्वेट ही करना पड़ेगा। तो इसके ब्रैकेट को खोल दीजिएगा, ए एक्स स्क्वायर इसको अंदर ले जा रहे हैं, minus a x plus b x minus b, a x का मल्टीप्लाई एक्स से किया, ए एक्स स्क्वायर, यहां गया माइनस ए एक्स, यहां गया बी एक्स, यहां minus b plus c x square plus c. तो जब एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे तो यहां पर आएगा a plus c, plus x common लेंगे तो यहां आएगा माइनस ए प्लस बी और कांस्टेंट आएगा माइनस बी प्लस सी। अब कोफिशिएंट को इक्वेट कर दो, इक्वेटिंग, अच्छा ये एक्स चल रहा है यहां पर, equating the coefficients of both the side. देखो यहां पर एक्स स्क्वायर साथ क्या आ रहा है, ए प्लस सी, यहां पर एक्स स्क्वायर है नहीं तो उसका कोफिशिएंट जीरो हो गया, ये क्वेश्चन नंबर 3 हो गया। यहां पर एक्स के साथ क्या है, माइनस ए प्लस बी, यहां पर एक्स साथ क्या है 1, तो ये 1 हो गया, ये क्वेश्चन 4 हो गया। यहां कांस्टेंट क्या है, माइनस बी प्लस सी, यहां क्या है, नहीं है, 0, ये क्वेश्चन 5 हो गया। अब यहां पर एक आप आराम से वो काम कर सकते हो। अब चार, तीन इक्वेशंस को सॉल्व करके एबीसी निकालना पड़ेगा, लेकिन एक फैक्टर है जिसकी वैल्यू जीरो कर सकते हो, एक्स माइनस वन को जीरो कर दो तो एक मान निकल आएगा, कोफिशिएंट तो तब भी इक्वेट करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इसको रब कर रहे हैं, ये लिखे हुए इसके नीचे लिखेंगे putting x minus one is equal to zero, x is equal to zero in equation two. Two में x को रखो वन, सॉरी वन रखिए यहां पर, यहां वन हो जाएगा। X माइनस वन को जीरो किया है, पूरा स्टेप जीरो हो जाएगा। यहां पर टू सी आ जाएगा, टू सी, तो c का मान आ गया वन बाई टू, सी निकल आया। यहां अपनी जानकारी के लिए कर देते हैं, c की वैल्यू वन बाई टू आ गई। C यहां रख दे, कहां पर, बाई इक्वेशन थ्री। जब c यहां रखोगे तो a की वैल्यू माइनस सी आएगी, a की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस सी, तो यानी माइनस वन बाई टू, तो a भी आ गया माइनस वन बाई टू। C की वैल्यू जो यहां फोर देखो, बाई क्वेश्चन फोर, इसको रब कर देते हैं, by equation five not four, by equation five b की वैल्यू c के इक्वल है तो ये भी वन बाई टू आ गया, यही c आ गया, यही b आ गया, ए बी सी निकल आया। अब ए बी सी उठाइए, इक्वेशन नंबर टू वन में रखिए और इंटीग्रेट कर दीजिए। Putting A B C in equation number one and integrating, putting A B C in equation one and integrating. देखो इसका इंटीग्रल करना था x upon x square plus one into x minus one d x is equal to, यहां पे आइए, ए की वैल्यू कितनी है माइनस वन बाई टू, जरा ध्यान से समझिएगा, minus one by two x plus one by two upon x square minus plus one d x plus c की वैल्यू कितनी है one by two, one by two upon x minus one whole integration. जरा थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, सावधान रहिएगा, डी एक्स। देखो यहां जब हम एलसीएम ले लेंगे तो ये वन बाई टू बाहर हो गया, ये माइनस एक्स प्लस वन आएगा upon x square plus one d x अलग हो जाएगा, plus one by two one upon x minus one d x अलग हो जाएगा। अब जरा देखिए ये पीछे के integration है जिनको आपको थोड़ा बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा और थोड़ा बहुत आपको आता भी होगा, थोड़ा बहुत नहीं बहुत बहुत आता होगा। देखो अगर मैं इसको t मान लेता हूं तो इसका differentiation two x d x लिखा हुआ है, वन नहीं चाहिए, वन को अलग अलग कर दो, यानी इसको ऐसा कर दो कि one by two minus x upon x square plus one d x अलग कर दो और plus one by two one upon x square plus one d x अलग कर दो, और इसका तो आपका लॉग एक्स माइनस वन पहले से आ गया, एक्स माइनस वन पहले से आ गया प्लस सी। अब देखो इसको टी मानेंगे तो इसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट है एक्स डी एक्स, टू से कोई मतलब नहीं है, टू तो कांस्टेंट है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी मानेंगे तो इसका two x d x is equal to d t, चूंकि यहां पर एक्स डी एक्स केवल है तो एक्स डी एक्स की वैल्यू आएगी हाफ डी टी, रख दो उठा करके यहां पर, तो ये integration आपका हो जाएगा।
<clears throat> So I is equal to, देखिए ये हो जाएगा आपका वन माइनस का वन बाई फोर और ये हो जाएगा लॉग, ऊपर हो जाएगा d t upon t plus one by two, इसका इंटीग्रल हम जानते हैं टेन इनवर्स एक्स प्लस ये वन बाई टू, इसका log x minus one plus c, ये लॉग टी हो गया। तो minus one upon four log t, t बोले तो one plus x square plus one upon two tan inverse x plus one upon two log x minus one plus c. इस प्रकार से एक छोटा सा integration है seventh question. One by two log x minus one minus one by four log x square plus one plus one by two tan inverse x plus c. तो ये सेवेंथ क्वेश्चन है, ठीक है। जरा एट्थ देखिए।